नमस्कार आज हम लोग कच्छा नौ की पाठे पुस्तक छितिश भाग एक में संकलित कबीर दास जी के सवद अर्थात उनके पद पढ़ेंगे पहला पद है बहुत ही प्यारा पद है मोको कहा ढूड़े बंदे मैं तो तेरे पास में ना मैं देवल ना मैं मस्जिद ना कावे कैलास में ना तो कौने क्रिया कर्म में ना ही योग बैराग में खोजी होय तो तुर्ते मिली हैं पलभर की तालास में कहाय कबीर शुनो भाई साधो सबस्वा सुनकी श्वास में बड़ा ही प्यारा पद है बहुत ही शुंदर पद है और बहुत ही सार की बात कही गई है इसमें कभीरदाजी कहते हैं कि मो को कहां ढूड़े बंदे मैं तो तेरे पास मैं मुझे तुम कहां ढूड़े पंदे मैं तो तेरे पास में मुझको तुम कहां ढूड़े रहे हो मैं तो तुम्हारे पास में हूँ ना मैं देवन, ना मैं मस्जिद, ना कावे कैलास में करें कि तुम मुझे खोजते हुए दिवाले में जाते हो, मंदिन में जाते हो, मस्जिद में जाते हो तिर्थेत्राओं पर जाते हो, काबा जाते हो, कासी जाते हो लेकिन मुझे इन जगहों पर ढूड़ने की कोई आऊ सकता नहीं है मुझे तुम बेकार में इधर ढूड़ रहे हो मुझे कहां ढूड़े बंदे मैं तो तेरे पास में क्यों मंदिल में मस्जिद में काभा में कासी में खोज रहे हो मैं तो तुम्हारे पास में हूँ, ना तो कौनो क्रिया कर्म में, ना ही योग बैराग में, खोजी होई तुर्ते मिली हैं, पलभर की तालास में, ना मैं किसी क्रिया में हूँ, ना किसी कर्म में हूँ, यानि ना मैं योग में हूँ, तमाम तरह की योगी क्रियाएं, लोग कर करते हैं क्रिया कलाब करते हैं तंत्र साधना करते हैं पूजा पाठ लोग करते हैं तो ना मैं किसी क्रिया में हूं ना किसी कर्म में हूं कुछ लोग योग का सहरा लेते हैं इस तोर को पाने के लिए कुछ लोग बैराग्य ले लेते हैं यानि संसार से पलायन करके मौह माया क के बंधनों को तोड़ करके बैरागे ले लेते हैं तो कर रहें कि ना मैं किसी क्रिया में हूं ना मैं किसी कर्म में हूं ना मैं योग से मिल सकता हूं और नहीं मैं बैरागे के द्वारा प्राप्त किया जा सकता हूं अगर यह तुम सोचते हो कि संसार से भाग करके बैरागे ले करके मुझे प्राप्त कर सकते हो तो मैं उस तरह प्राप्त नहीं हो सकता हूँ खोजी हो तो तुरते मिली हैं पल भर की तालास में अगर तुम सच्चे खोजी हो सच्चे मन से मुझे पाना चाह रहे हो तो मैं तुम्हें पल भर की तलास में, पल भर की खोज मैं मिल जाओंगा, खोजी हो तो तुर्ताय मिली हैं पल भर की तलास में, अगर कोई सच्चा खोजने वाला है, अगर कोई सच्चे हिर्दय से मुझे खोजेगा, मुझे ढूड़ेगा, तो मैं तो उसे पल भर की तलास में, उसने खोजना हMother सुरू किया में कि मैं मिल जाऊंगा क्यों क्यों क्योंकि मैं कभीर श्र्णुनों भैस साथ हूं सहके जोकि कभीर हbor ता जिक व्लूंटंव हे मनुष्चियों सुनौ इस मंदिर मस्जिद कभाकासी कही नहीं हूं योगसे पहरागा से क्रिया कर्म से कर्म कांड से पुजा पाठ से मैं मिलने वाला नहीं हूं अगर तुम सच्चे खोजी हो सच्चे मन से हिर्दे से इस्वर को खोज करें तो हर आती जाती स्वास के साथ हमें इस्वर का सच्चतकार होगा तो इस पद में कविर्दाष जी यह कहते हैं कि इस्वर कहीं बाहर नहीं है इस्त्वर किसी मंदर में नहीं मिलता है, किसी मस्जिद में नहीं मिलता है, तिर्थयात्राओं में नहीं मिलता है, कि आप मंदर में जाकर कि इस्त्वर को खोज लें, मस्जिद में जाकर खोज लें, किसी तिर्थयात्रा में निकल जाएं, कासी चले जाएं, काबा चले जाए तो इन जगों पर इस्वर नहीं मिलता है तमाम तरह के क्रिया कलाब, पुजा पाठ, यग्यहवन, योग बैराग इस सब के द्वारा भी इस्वर नहीं मिलता है क्योंकि इस्वर हमारे अंदर है अगर हम सच्चे मन से इस्वर की तलास करें तो वहाँ इस्वर हमारी हर एक सास में समाया हुआ है तो इसलिए का रहे हैं कबिर्दाजी कि अगर आप सच्चे खोजी हैं सच्चे मंसे हिर्दय को खोज रहे हैं तो वहाँ पल भर में आपको मिल जाएंगे क्योंकि वहाँ आपकी हरेक सास में इस तोर समाय हुए है